इन दोनों ही संरचनाओं में हम देखते हैं कि ट्रिपल बॉन्ड का जो स्थान है वह बदल गया। पहले वाले में ट्रिपल बॉन्ड पहले कार्बन के बाद है और दूसरे वाले में ट्रिपल बॉन्ड दूसरे कार्बन के बाद लगा है। तो इसका नाम हो गया ब्यूट वन आइन और ब्यूट टू आइन। तो यहाँ पर चूंकि आइन लगा है जिससे ये पता चलता है कि ये, अ, ट्रिपल बॉन्ड है, एल्काइन परिवार का सदस्य है जिसमें कार्बन कार्बन के बीच में त्रिबंध होता है। यदि हम इसे और बढ़ाते जाएं, यदि हम पेंटाइन बनाएं या पेंटाइन में ही वन पेंटाइन बनाएं, टू पेंटाइन बनाएं, हेक्साइन में ही वन हेक्साइन, टू हेक्साइन बनाएं, तो भी अलग-अलग प्रकार की स्थान समावयता हमें देखने को मिलती है। तो एक उदाहरण हम लेके चलते हैं। मान लीजिए हमें पेंट वन आइन बनाना है तो हम कैसे बनाएंगे? तो पांच कार्बन पहले लिख देंगे और वन आइन है मतलब पहले कार्बन के बाद हम ट्रिपल बॉन्ड लगा दिए। शेष जितने भी कार्बन है बच रहे हैं सभी जगह हम हाइड्रोजन से बैलेंस कर देंगे। केवल हम ये ध्यान रखेंगे कि कार्बन की संयोजकता चार होनी चाहिए। जैसे पहले कार्बन के बाद यदि हम त्रिबंध लगाते हैं तो पहले कार्बन से जुड़ा हुआ केवल एक ही हाइड्रोजन होगा, क्योंकि इधर वो तीन बंध से दूसरे कार्बन से जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं C H triple bond C, और यह सी जो दूसरा वाला सी है वो आगे केवल एक ही सी से एक ही बंध से जुड़ा रहेगा, क्योंकि तीन और एक हो गया चार। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि कार्बन के शेष जो भी, अ, बचे हुए मान हैं जहां संयोजकता से पूर्ण करना है वह हाइड्रोजन से पूर्ण कर लिया जाएगा। तो इसका सूत्र क्या होगा? यदि हम पेंटाइन बना रहे हैं तो सी फाइव और चूंकि ब्यूटाइन में सूत्र होता है सी फोर एच सिक्स, तो पेंटाइन का सूत्र होगा सी फाइव एच एट। तो यहाँ भी हमें हाइड्रोजन की संख्या आठ होनी चाहिए, चाहे हम उस हाइड्रोजन को किसी भी कार्बन की संयोजकता को पूर्ण करने के लिए लगाएं। इसी तरह यदि हमें पेंटाइन टू बनाना है या पेंट टू आइन बनाना है तो यहाँ भी हम पांच कार्बन बना देंगे और दूसरे कार्बन के बाद हम ट्रिपल बॉन्ड लगा देंगे। जब हम दूसरे कार्बन के बाद ट्रिपल बॉन्ड लगाएंगे तो शेष जितने भी कार्बन हैं उसकी संयोजकताओं को पूर्ण करने के लिए हम हाइड्रोजन से उसे संतुलित करते जाएंगे और कुल संख्या हमारी सी फाइव एच एट ही आती है जब हम इसे पूर्ण करेंगे एक जगह ट्रिपल बॉन्ड लगाकर। लेकिन नाम अंतर हो गया, पहले वाले का नाम होगा पेंट वन आइन, दूसरे वाले का नाम होगा पेंट टू आइन, क्योंकि हमने ट्रिपल बॉन्ड के स्थान को बदल दिया। इस प्रकार हम देखते हैं कि स्थान समावयता की उत्पत्ति जो है वो डबल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड, द्विबंध और त्रिबंध के स्थान परिवर्तन के कारण उत्पन्न हुई। दोनों यौगिक, दोनों प्रकार के जो हाइड्रोकार्बन हैं इनमें अलग-अलग जो समावयवी है उनके अणुसूत्र तो समान होते हैं, लेकिन संरचनात्मक दृष्टि से वे एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। अब हम एक और प्रकार के आबंधन के बारे में जानेंगे, जैसे यहाँ पर हमने एकल बंध, द्विबंध, त्रिबंध के कई प्रकार के यौगिकों को देखा। तो एल्केन में हम देख रहे हैं कि एकल बंध होता है कार्बन कार्बन के बीच में और कार्बन हाइड्रोजन के बीच में। बहुबंध, जिसे हम द्विबंध या त्रिबंध के रूप में वर्गीकृत कर सकते हैं, तो यहाँ भी विभिन्न प्रकार के एल्कीन और एल्काइन के यौगिकों के बारे में हमने जाना और बहुबंध वाले जो यौगिक हैं उन्हें हमने असंतृप्त हाइड्रोकार्बन कहा, एकल बंध वाले जो हाइड्रोकार्बन है उसे हमने संतृप्त हाइड्रोकार्बन कहा। तो जैसा कि हमने प्रारंभ में ही देखा था, संतृप्त में एल्केन और असंतृप्त में एल्कीन और एल्काइन, ये दो वर्ग होते हैं। यहाँ पर हम एक और प्रकार की समावेता के बारे में जानेंगे, जहाँ हम शाखित श्रृंखला समावेता हमने पढ़ा था, जिसमें हमने देखा कि खुली श्रृंखला थी, सीधी श्रृंखला भी थी और शाखित श्रृंखला भी थी। तो यहाँ पर कुछ ऐसे भी यौगिक होते हैं जो चक्र भी बनाते हैं, यानी हाइड्रोकार्बन जो है वो चक्रीय हाइड्रोकार्बन वाले यौगिक भी बनाते हैं। जैसे हमने देखा सीधी श्रृंखला, तो जिसमें सभी कार्बन और हाइड्रोजन एक दूसरे से एक सीधी श्रृंखला बनाते हुए एक लंबा यौगिक बना सकते हैं, एक लंबी श्रृंखला वाला हाइड्रोकार्बन बना सकते हैं। शाखित में हमने देखा कि वही संरचना जो सीधी श्रृंखला में थी वह थोड़ी छोटी हो गई, वो शाखा का रूप ले लेती है। इसी तरह से कुछ और हाइड्रोकार्बन होते हैं प्रकृति में जो कि चक्र के रूप में पाए जाते हैं, वलय के रूप में पाए जाते हैं, चक्रीय रूप से एक दूसरे से जुड़े होते हैं। इसमें नाम के प्रारंभ में साइक्लो शब्द लगा देते हैं। साइक्लो का अर्थ होता है वलय। तो जैसे यदि हमें लिखना है प्रोपेन, नॉर्मल प्रोपेन को हम लिखते हैं सी थ्री एच एट, लेकिन यहाँ पर यदि हमें साइक्लोप्रोपेन बनाना होगा तो साइक्लो मतलब यहाँ पर तीन कार्बन एक दूसरे से जुड़ जाएँगे, तो तीन कार्बन यहाँ जुड़ गए और चूँकि तीनों कार्बन एक दूसरे से सिंगल बॉन्ड से जुड़े हुए हैं तो तीनों का एक एक बंध तो यहाँ कंप्लीट हो गया। अब कार्बन की संयोजकता चार करनी है, तो यहाँ पर ये दो हाइड्रोजन कर दिए एक कार्बन से जुड़ा हुआ, तो एक दो तीन चार हो गया। इस दूसरे कार्बन में भी इधर दो हाइड्रोजन लगा दिए तो एक दो तीन और ये चार हो गया। तीसरी तरफ भी हम देख रहे हैं कि एक दो और दो हाइड्रोजन से ये तीन और ये चार, तो इस तरह से तीनों जो कार्बन है वो C H two, C H two, C H two एक वलय बनाते हैं और इस वलय में भी हम देख रहे हैं कि कार्बन की संयोजकता चार हो गई। तो इसका जो सूत्र है वो सूत्र हमें मिलता है सी थ्री एच सिक्स। तो हम ये कह सकते हैं कि जो साइक्लोप्रोपेन है या जो साइक्लोएल्केन होते हैं उसका सूत्र एल्कीन से मिलता है।
क्योंकि जब हम एल्कीन में प्रोपीन का सूत्र लिखते हैं तो सी थ्री एच सिक्स ही होता है, क्योंकि एल्कीन का सूत्र होता है C N H two N. तो यदि एन की संख्या तीन है तो एच टू एन यानी टू इंटू थ्री, तो सी थ्री एच सिक्स होगा। वही सूत्र हमें साइक्लोप्रोपेन का भी मिलता है, तो सी थ्री एच सिक्स हो गया। इसी तरह से यदि हमें चार कार्बन वाला साइक्लिक कंपाउंड बनाना है, चार कार्बन वाला चक्रीय यौगिक बनाना है, तो इसे हम चारों कार्बन को एक श्रृंखलाबद्ध तरीके से एक वलय के रूप में हमें लिखना होगा। सी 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 एक चतुर्भुज जैसी संरचना यहाँ हमें दिखाई दे रही है, जिसमें हमने सिंगल बॉन्ड से कार्बन के चार परमाणुओं को जोड़ दिया। अब इस कार्बन की बची हुई संयोजकता को हम पूरा करने के लिए हाइड्रोजन लगाते हैं, तो C H two, C H two, C H two, C H two, तो कार्बन चार है और हाइड्रोजन यहाँ पर हो गया आठ, तो कुल हाइड्रोजन परमाणु की संख्या हो गई आठ और कार्बन परमाणु की संख्या हो गई चार। तो यह सूत्र जो है वो नॉर्मल ब्यूटेन का नहीं रहा, अब ये सूत्र हो गया, क्योंकि नॉर्मल ब्यूटेन का यदि सूत्र हम लिखते तो सी फोर एच टेन होता, लेकिन यहाँ पर जो हमें सूत्र देखने को मिल रहा है वो सी फोर एच एट है, यानी कि यह एक एल्कीन है, एल्कीन जैसा एक सूत्र मिला, लेकिन वास्तव में यह एक एल्केन है, क्योंकि एल्केन इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि कार्बन कार्बन के बीच कहीं भी डबल बॉन्ड नहीं है, हर जगह सिंगल बॉन्ड है, तो इसलिए यह एक संतृप्त हाइड्रोकार्बन की श्रेणी में आएगा। लेकिन इसका जो सूत्र है वह एल्कीन जैसा होता है, सी फोर एच एट यानी कि C N H two N सूत्र को यह फॉलो करता है। यहाँ पर हम देखते हैं कि जब सी थ्री एच सिक्स है तो प्रत्येक कार्बन जो है वो अन्य दो कार्बन से जुड़ा हुआ है और दो हाइड्रोजन से भी जुड़ा है प्रत्येक कार्बन। तो इस तरह से जो सूत्र हुआ C H two, C H two, C H two, इस तरह से सी थ्री एच सिक्स बना। ऐसे ही जब हमने साइक्लोब्यूटेन को देखा तो यहाँ भी प्रत्येक कार्बन जो है वो दोनों तरफ से आ, हर कार्बन जो है इधर भी जुड़ा है और इधर भी जुड़ा है, दोनों तरफ से जुड़े हैं और हर कार्बन दो दो हाइड्रोजन से भी जुड़ा है, तो सी फोर एच एट हो गया। तो इसे हम चक्रीय यौगिक या चक्रीय एल्केन कहते हैं, साइक्लो एल्केन कहते हैं। तो साइक्लोप्रोपेन, साइक्लोब्यूटेन, इस तरह से कई यौगिक हमें देखने को मिले। तो ये एक अलग प्रकार का हाइड्रोकार्बन वर्ग है जिसे हम चक्रीय हाइड्रोकार्बन कहते हैं। तो इस पूरे पाठ में हमने कई प्रकार के समावयताओं को जाना, जिसमें हमने देखा कि अणुसूत्र समान है लेकिन संरचनात्मक दृष्टि से वे एक दूसरे से अलग-अलग होते हैं। तो संरचनात्मक दृष्टि से अलग होने का कई कारण होता है, या तो उनके डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड के स्थान में परिवर्तन होगा, या उनकी सीधी श्रृंखला, शाखित श्रृंखला या चक्रीय श्रृंखला के रूप में वह यौगिक होगा। लेकिन सभी जगह इन सभी बनने वाले समावयवियों के जो गुण होंगे वो एक दूसरे से अलग-अलग होते हैं।
तो यहाँ पर हमने विभिन्न प्रकार के सजातीय श्रेणियों के बारे में जाना, एल्केन परिवार, एल्कीन परिवार और एल्काइन परिवार। इन सभी के बीच एक निश्चित क्रमबद्ध व्यवस्था होती है और क्रमबद्ध व्यवस्था की वजह से गुणों में भी क्रमिक परिवर्तन देखने को मिलता है। तो अब हम कुछ प्रश्नों को हल करेंगे। जैसे यदि एक प्रश्न आता है सी फाइव एच एट जो अणु सूत्र है उसके कितने स्थान समावयता बन सकते हैं, इसे हम देखते हैं। जैसे यदि हमें स्थान समावयता बनाना है तो सबसे पहले हमें कार्बन की एक लंबी श्रृंखला बना दी पाँच कार्बन की, और पहले कार्बन के बाद हम ट्रिपल बॉन्ड लगा दिए, तो C H triple bond C. अब ये C जो है दूसरा C है, वहाँ पर कार्बन की संयोजकता इधर तीन और इधर दूसरे सी एच टू से जुड़ेगा तो तीन और एक चार हो गया। तो यहाँ पर सी एच टू, तीसरे कार्बन पर C H two, C H two, C H three, तो ये पहले कार्बन से जुड़ा हुआ ट्रिपल बॉन्ड हो गया। यदि हम दूसरी समावयता इसकी बनाएँगे यानी दूसरी स्थान समावयता बनाएँगे तो C H three C triple bond C C H two C H three, तो ये भी हो गया सी फाइव एच एट। लेकिन दोनों में अंतर ये है कि पहले वाले में पहले कार्बन के बाद जब ट्रिपल बॉन्ड है, दूसरे वाले में दूसरे कार्बन के बाद ट्रिपल बॉन्ड जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि चूँकि स्थान में परिवर्तन हुआ इसलिए इसका जो प्रकार होगा उसे हम स्थिति या स्थान समावयता के रूप में जानते हैं। तो यहाँ पर यदि हम और स्थान इसका बदलते हैं तो यदि मान लीजिए तीसरे के बाद लगाते हैं तो भी वो इस तरफ से गिनेंगे तो वन टू पे ही आएगा वो, और यहाँ पर यदि हम इधर से लिख रहे हैं तो वन टू पे ही आएगा। यदि हम तीसरे पे लगाते हैं तो तीसरे पर भी लगा सकते हैं, जैसे सी एच थ्री, फिर सी एच टू, फिर सी ट्रिपल बॉन्ड सी, फिर सी एच टू, या उसे हम सी एच थ्री के रूप में लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पर एक स्थान को चेंज करते जाएँगे तो विभिन्न प्रकार की जो स्थिति समावयता है वो हमें प्राप्त होती है। दूसरा जो प्रश्न है कि यदि आपको विभिन्न प्रकार के हाइड्रोकार्बन दे दिया जाए और उससे छांटने के लिए कहा जाए कि आप इसमें से संतृप्त और असंतृप्त हाइड्रोकार्बन को पृथक कीजिए, तो यहाँ पर हमें कुछ उदाहरण दिए गए हैं, जैसे C H triple bond C H, दूसरा उदाहरण है C H three C H two C H three, तीसरा उदाहरण है C H three C H double bond C H two, चौथा उदाहरण है C H two double bond C H two और पांचवा उदाहरण है C H three C H three. सबसे पहले हम देखेंगे कि कहाँ कहाँ डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड है या किन किन यौगिकों में डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड उपस्थित है। तो हमने ये भी पढ़ा कि जहाँ पर द्विबंध और त्रिबंध होता है कार्बन कार्बन के बीच में, वह असंतृप्त हाइड्रोकार्बन की श्रृंखला यानी एल्कीन और एल्काइन की श्रेणी में कहे जाते हैं। तो C H triple bond C H ये भी असंतृप्त होगा, ये एल्काइन है। C H three C H double bond C H two यह एल्कीन होगा क्योंकि यहाँ पर डबल बॉन्ड है।
C H two double bond C H two यह भी असंतृप्त हाइड्रोकार्बन होगा, यह भी एल्कीन है। लेकिन वहीं दूसरी ओर यदि हमें C H three C H two C H three मिलता है, यानी यहाँ पर कहीं भी डबल या ट्रिपल बॉन्ड प्रदर्शित नहीं हो रहा है, तो यह एक एल्केन है। अंत में हम देख रहे हैं एक उदाहरण C H three C H three, यहाँ भी डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड दिखाई नहीं दे रहा है, तो यह भी संतृप्त हाइड्रोकार्बन होता है। तो संतृप्त और असंतृप्त हाइड्रोकार्बन को पहचानने का बहुत ही सहज तरीका है कि हमें डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड को सबसे पहले आइडेंटिफाई कर लेना है कि डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड वाले यदि यौगिक है तो वे असंतृप्त हाइड्रोकार्बन की श्रेणी में आएंगे और जो सिंगल बॉन्ड वाले होते हैं वे संतृप्त हाइड्रोकार्बन की श्रेणी में आते हैं। यहाँ पर यदि हमें कुछ सूत्र बनाने दिया जाए और नाम दिया जाए और उसका सूत्र बनाने के लिए दिया जाए तो हम कैसे उसे बनाएंगे, इसको सीखते हैं कुछ उदाहरणों के माध्यम से। जैसे एक प्रश्न है कि आप निम्न सूत्रों को संरचनात्मक रूप से कैसे लिखेंगे। तो सबसे पहले दिया हुआ है टू मिथाइल ब्यूटेन। तो सबसे पहले हमें ये देखना है कि इसका जो मूल कार्बन है वो कितना है। तो चूंकि ब्यूटेन है यानी मूल कार्बन परमाणु की संख्या चार हो गई, तो यहाँ पर हम चार कार्बन पहले लिख देंगे और दूसरे कार्बन पर चार कार्बन लिखने के बाद हम वन टू थ्री फोर कर देंगे और दूसरे कार्बन पर हम मिथाइल जोड़ देते हैं। तो जब दूसरे कार्बन पर मिथाइल जोड़ेंगे और फिर शेष को हम हाइड्रोजन से बैलेंस करेंगे तो इसका जो सूत्र हमें मिलेगा C H three C H से जुड़ा हुआ सी एच थ्री, फिर सी एच टू और फिर सी एच थ्री। तो सबसे पहले हमें इस तरह के सूत्रों को बनाने के पहले जो मूल कार्बन परमाणु है, वह मूल जो यौगिक है वो कितने कार्बन परमाणु का है वो देखना है। तो इस तरह से चार कार्बन हमने बना दिया। चार कार्बन बनाने के बाद दूसरे कार्बन पर मिथाइल जोड़ दिए। शेष संयोजकताओं को संतृप्त करने के लिए हम हाइड्रोजन से उसे संतृप्त कर देते हैं। दूसरा स्ट्रक्चर है प्रोप वन आइन कैसे बनाएंगे। तो प्रोप नाम से स्पष्ट है कि इसमें टोटल कार्बन परमाणु की संख्या तीन होगी, तो एक दो तीन कार्बन हो गए और पहले कार्बन से हम ट्रिपल बॉन्ड जोड़ देते हैं तो यहाँ पर C H triple bond C C H three होगा, तो प्रोप वन आइन हो गया। यदि हमें एक और स्ट्रक्चर दिया गया पेंट टू इन, तो पेंट टू इन नाम से स्पष्ट है हमें टोटल पांच कार्बन बना लेना है सीधी श्रृंखला में, वन टू थ्री फोर फाइव, और दूसरे कार्बन पर हम डबल बॉन्ड कर देते हैं। दूसरे कार्बन पर डबल बॉन्ड करेंगे तो इसका बचा हुआ जो वैलेंसी है, बची हुई जो संयोजकताएं हैं उसको हाइड्रोजन से बैलेंस करना है। तो अब ये सूत्र हो जाएगा C H three C H double bond C H C H two C H three. तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि हमें अलग-अलग संरचनाओं को बनाना है। इन संरचनाओं को बनाते समय सबसे मूलभूत जो नियम है वो हमें याद रखना है कि टोटल कार्बन परमाणु की संख्या कितनी है उसको समझने के लिए हमें वो किस परिवार का है सबसे पहले ये भी जानना है कि वह एल्केन, एल्कीन, एल्काइन किस परिवार का सदस्य है। यदि एल्केन है तो कहीं भी हमें डबल ट्रिपल बॉन्ड नहीं लगाना है, केवल सिंगल बॉन्ड से संतृप्त करना है। यदि एल्कीन या एल्काइन है तो हमें डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड आवश्यकता अनुसार लगाना है, पोजीशन देखते हुए कि किस कार्बन पर वो मेंशन किया हुआ है, पहले पे, दूसरे पे, तीसरे पे, कहाँ पर, उस आधार पर हमें डबल और ट्रिपल बॉन्ड लगाना होता है। साथ ही हमें उस परिवार का जो मुख्य सदस्य है यानी मूल भाग कौन सा है, कार्बन परमाणु की संख्या के आधार पर वह मूल कौन सा हाइड्रोकार्बन है, पाँच कार्बन वाला है, छः कार्बन वाला है, सात कार्बन वाला है, कितने कार्बन परमाणु वाला वह हाइड्रोकार्बन है, इसकी पहचान बहुत आवश्यक है। इसके बाद यदि एक और प्रश्न पर हम चर्चा करें जो कि समावयता पर आधारित है, एक और प्रश्न है कि सी फोर एच एट के कितने समावयवी संभव हैं। तो सी फोर एच एट के यदि हम समावयवी बनाएं तो यदि यहाँ पर स्पष्ट ना किया जाए कि आपको केवल स्थान ही बनाना है या आपको साइक्लिक बनाना है या श्रृंखला समावयता बनाना है, तो हम इसके मुख्य रूप से तीन समावयवी बना सकते हैं। जैसे पहला तो हम समावयता जब बनाएं तो स्थान समावयता सबसे मूल इसका ये होगा, क्योंकि डबल बॉन्ड के स्थान को परिवर्तित करके हम दो समावयता बना सकते हैं। सबसे पहले जैसे सी फोर एच एट है तो पहले कार्बन से हम डबल बॉन्ड जोड़ दें और दूसरे स्ट्रक्चर में दूसरे कार्बन से जोड़ दें, तो C H two double bond C H C H two C H three. इसी तरह से पहले कार्बन में हम लिख दिए, इसका नाम हो गया वन ब्यूटीन या ब्यूट वन इन। दूसरा बना सकते हैं C H three C H double bond C H C H three, तो ब्यूट टू इन। जब हम श्रृंखला बनाएं तो निश्चित रूप से उसकी संख्यात्मक जानकारी भी दें कि टोटल कार्बन कितने हैं, चार हैं, और उसको हम क्रमबद्ध रूप से लिख भी दें वन टू थ्री फोर। तो इस तरह से पहले में, पहली संरचना में पहले कार्बन के बाद डबल बॉन्ड है तो ब्यूट वन इन, दूसरी संरचना में दूसरे कार्बन के बाद डबल बॉन्ड है तो ब्यूट टू इन इसका नाम होगा। तीसरा जो हम इसका बना सकते हैं वो है साइक्लोब्यूटेन, क्योंकि हमने देखा कि हाइड्रोकार्बन की समावयताओं में चक्रीय हाइड्रोकार्बन भी बन सकता है यदि वह उस अणुसूत्र में फिट होता है तो। तो चूंकि सी फोर एच एट है जो कि एक एल्कीन का आ, सूत्र है, एल्कीन के सूत्र जैसा ही चक्रीय हाइड्रोकार्बन का भी सूत्र होता है, तो सी फोर एच एट को लिखते हैं तो C H two C H two C H two C H two इस तरह से ये लिखा जाता है। और सभी तरफ हम देख रहे हैं कि सिंगल बॉन्ड से जुड़ा है, तो यह एक साइक्लो ब्यूटेन या चक्रीय ब्यूटेन की श्रेणी में आता है। तो इस तरह से सी फोर एच एट के मुख्य रूप से हमें तीन समावयवी देखने को मिलते हैं, जो कि स्थान समावयवी भी है और चक्रीय समावयवी भी है। सबके गुण अलग-अलग हैं, केवल सी फोर एच एट यानी कि अणुसूत्र जो है वो समान है।
तो इस पाठ में हमने विभिन्न प्रकार के हाइड्रोकार्बनों के बारे में जाना, एल्केन, एल्कीन, एल्काइन, जिसमें कुछ मुख्य पदों के बारे में समझा, श्रृंखलन क्या है, सजातीय श्रेणी किसे कहते हैं, अलग-अलग एल्केन, एल्कीन, एल्काइन के सामान्य सूत्रों को जाना और इन सामान्य सूत्रों के अंतर्गत कौन-कौन सी और यौगिक बनेंगे इसके बारे में हमने जाना। तो इस पाठ में हमने क्या-क्या सीखा, चलिए देखते हैं और इस पाठ के जो कुछ कठिन शब्द हैं उसे हम जानने का प्रयास करते हैं।
मुख्य शब्द कीवर्ड्स। हाइड्रोकार्बन हाइड्रोकार्बन, श्रृंखलन कैटिनेशन, बंध bond, alkane alkane, alkene alkene, alkyne alkyne, समावयवता आइसोमेरिज्म, संतृप्त सैचुरेटेड, असंतृप्त अनसैचुरेटेड, सजातीय श्रेणी होमोलॉगस सीरीज, श्रृंखला समावयवता चैन आइसोमेरिज्म, स्थान समावयवता पोजीशन आइसोमेरिज्म, लघु रेखा डैश हाइफन, अनुलग्न सफिक्स, संरचना सूत्र स्ट्रक्चरल फॉर्मूला, मूल या जनक श्रृंखला पेरेंट चेन, संघनित सूत्र कंडेंस्ड फॉर्मूला। हमने सीखा कार्बन तथा हाइड्रोजन से बने सहसंयोजी यौगिक हाइड्रोकार्बन कहलाते हैं। कार्बन की संयोजकता चार है और अन्य परमाणु के साथ यह सहसंयोजी बंध द्वारा जुड़ता है, इसलिए समस्त कार्बनिक यौगिकों का व्यवहार आपस में मिलता-जुलता है। तत्वों का वह गुण जिसके द्वारा उसके परमाणु आपस में आबंध बनाकर लंबी श्रृंखला बनाते हैं, श्रृंखलन कहलाता है। समान क्रियात्मक समूह युक्त कार्बनिक यौगिकों की ऐसी श्रेणी परिवार जिनके दो क्रमिक सदस्यों के सूत्रों में CH2 का अंतर होता है और इनका सामान्य सूत्र एक समान होता है तथा भौतिक गुणों में क्रमिक परिवर्तन होता है, सजातीय श्रेणी कहलाता है तथा यौगिक एक दूसरे के सजात कहलाते हैं। ऐसे यौगिक जिनके अणुसूत्र समान किंतु संरचनात्मक सूत्र भिन्न भिन्न हों, एक दूसरे के समावयवी तथा यह गुण समावयवता कहलाता है। कार्बन परमाणुओं की श्रृंखला में भिन्नता के कारण उत्पन्न हुई समावयवता श्रृंखला समावयवता कहलाती है। कार्बन श्रृंखला में प्रतिस्थापी या क्रियात्मक समूह या द्विबंध या त्रिबंध की स्थिति में अंतर के कारण उत्पन्न हुई समावयवता स्थिति समावयवता कहलाती है।
एल्केन में C सिंगल बॉन्ड C व C सिंगल बॉन्ड H बंध एकल बंध होते हैं। इनका सामान्य सूत्र C N H two N plus two होता है। एल्कीन में C डबल बॉन्ड C पाया जाता है। इनका सामान्य सूत्र C N H two N है। एल्काइन में C ट्रिपल बॉन्ड C पाया जाता है। इनका सामान्य सूत्र C N H two N minus two है। साइक्लोएल्केन में कार्बन के परमाणु वलय आकार में रहते हैं। इनका सामान्य सूत्र C N H two N है।